नमस्कार, Desh Ki Baat में आप सभी का बहुत स्वागत है। महिला आरक्षण के बाद अब एक नई राजनीतिक परिस्थिति पैदा हो गई। समूचा विपक्ष ओबीसी के मुद्दे पर लामबंद हो गया। महिला आरक्षण तो का विषय अब लगभग विपक्ष ने पीछे कर दिया और फ्रंट फुट पर खेल रहा है ओबीसी को लेकर विपक्ष। कांग्रेस से लेकर और आईएनडीआईए में छोटे से छोटा जो भी दल है वो सब इस वक्त इस बात को एजेंडा बना रहे हैं कि ओबीसी को भाजपा ने न्याय नहीं दिया, भाजपा की सरकार ने, मोदी ने। अब महिला आरक्षण विधेयक तो वो पारित हो गया, राष्ट्रपति की मोहर और कानून बन गया। क्या आपको ऐसा लगता है कि नरेंद्र मोदी को और भाजपा को ये बात समझ नहीं आ रही, या भारतीय जनता पार्टी को देश की राजनीति में ओबीसी की ताकत का अंदाज नहीं है, या यूं कह लीजिए कि मोदी के तर्कस में तीर खत्म हो गए क्या? और अगर नहीं तो महिला आरक्षण के बाद अब ओबीसी को लेकर जो नई परिस्थिति पैदा हुई है राजनीति के आंगन में, उससे निपटने के लिए मोदी कौन सी अगली सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे? है ना बड़ी बात, चौंकाने वाली भी है। मैंने डेढ़ एक महीने पहले जब इसी कार्यक्रम में आप लोगों से बात की थी, Desh Ki Baat में ही, तो मैंने कहा था कि महिला आरक्षण का ब्रह्मास्त्र चलेंगे मोदी, तो बहुत सारे लोगों को भरोसा नहीं हुआ, उनका ऐसे ही कह दिया होगा अमिताभ जी ने, वो बात हो गई। महिला आरक्षण सपने से यथार्थ में परिवर्तित हो गया। वैसे ही आज फिर आया हूं एक और नई बात कहने। ओबीसी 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 का ताप जितना राजनीति में बढ़ता जाएगा, विपक्ष जितना उसको शिखर तक ले जाएगा, और जैसे जैसे लोकसभा का चुनाव नजदीक आता जाएगा, वैसे ही किसी दिन हो सकता है कि अचानक से देश को यह समाचार मिले कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने, यानी मोदी मंत्रिमंडल ने, केंद्रीय मंत्रिमंडल कुछ कह लीजिए ने रोहिणी कमीशन की सिफारिशों को मंजूर कर लिया। चौंकेगा नहीं। रोहिणी कमीशन मालूम है क्या है? ये 2007 अक्टूबर 2017 में बना था, अगर मैं ठीक याद कर रहा हूं। ठीक, दिल्ली हाईकोर्ट की एक रिटायर्ड जज थी जे रोहिणी, उनकी अध्यक्षता में चार मेंबर्स थे। तेरह बार इसको अवधि विस्तार मिला, एक्सटेंशन। तब इसने हजारों पन्नों की रिपोर्ट तैयार की है। और रिपोर्ट किस बात पर है? इसको काम क्या दिया था सरकार ने कि तुमको क्या करना है, आपको कमीशन को? उनसे कहा था कि केंद्रीय सूची सूची की ओबीसी की जो लगभग छब्बीस सौ से ज्यादा सत्ताईस सौ के आसपास जो जातियां हैं देश में, लगभग सत्ताईस सौ, दो हजार छह सौ समथिंग जो जातियां हैं, उनमें आरक्षण के बंटवारे का जो असंतुलन है उसको दुरुस्त कैसे करें, इसकी सिफारिश करनी है आपको। रोहिणी आयोग ने सिफारिश कर दी। अगस्त में, अभी पिछले महीने ही वो रपट रोहिणी आयोग ने भारत की महामहिम राष्ट्रपति के हाथों में सौंप दी है। मैं तो नहीं बत, चर्चा ये नहीं करूंगा कि रिपोर्ट में क्या है, लेकिन क्या हो सकता है इसका अंदाज आपको देता हूं। भाई तथ्य से इतर तो कोई कमीशन हो नहीं जा सकता ना। सत्ताईस फीसदी आरक्षण ओबीसी को है सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में, ठीक, सत्ताईस फीसदी। इसी को मंडल से आयोग की रिपोर्ट लागू करना कहते हैं, ठीक, जो बीपी सिंह ने की थी। और याद रखिए कि लगभग सत्ताईस सौ जातियां हैं जो केंद्रीय सूची में हैं ओबीसी की। हम्म? इसमें से अच्छा, लागू कब हुआ इस बात को जरा ध्यान से समझ लीजिए। लागू कब हुआ ओबीसी का रिजर्वेशन? 89 में, विश्वनाथ प्रताप सिंह के समय में। कितना साल हो गए ये आप जोड़ लीजिएगा, ठीक भाई तेईस ये हो गए और ग्यारह वो हो गए, सोच लीजिए चौंतीस साल बीत गए। अभी ओबीसी का सैंतीस फीसदी हिस्सा, यानी कुल ओबीसी आबादी का सैंतीस फीसदी हिस्सा ऐसा है जिसको इस आरक्षण का राई रत्ती लाभ मिला ही नहीं।
बोलिए, हैं? लगभग चार दशक होने जा रहे हैं और सैंतीस फीसदी आबादी ओबीसी की ऐसी जिसके आंगन में ये आरक्षण उतरा ही नहीं। सरकारी नौकरी और उच्च शैक्षणिक संस्थान में आरक्षण, इस इन दोनों का लाभ उसको मिला ही नहीं। इतनी बड़ी असमानता, इतना बड़ा असंतुलन, इतनी बड़ी नाइंसाफी। सत्ताईस सौ करीब जातियां हैं, सोलह सौ से ज्यादा जातियां ऐसी हैं, यानी सोलह दूनी बत्तीस, यानी ये साठ परसेंट के आसपास या उससे ज्यादा हो गया, सोलह सौ से प्लस जातियां ऐसी हैं जिनको ओबीसी के सत्ताईस फीसदी आरक्षण के लागू हो जाने के बाद अभी तक केवल दो प्रतिशत लाभ मिला है आरक्षण का। कितना? दो प्रतिशत। छब्बीस सत्ताईस सौ जातियों में, ओबीसी की जातियों में, समूह जाति समूहों में नब्बे ऐसी हैं जातियां जिन्होंने इस आरक्षण का सर्वाधिक लाभ उठाया है। उनका घर भर गया, आंगन भर गया। नब्बे जातियों ने दस फीसदी सत्ताईस में से कुल सत्ताईस फीसदी आरक्षण, उसमें से दस फीसदी आरक्षण केवल नब्बे जातियों तक सिमट गया। क्या सोच सकते हैं आप? जो आगे लगा था वही आगे लगा रहा, पीछे वाले को आगे नहीं आने दिया। क्या? जब जब लड्डू का डब्बा आया उसी ने रख लिया, पीछे वाले को चूरा भी नहीं मिल रहा। मैंने आपको कहा सैंतीस फीसदी आबादी है ओबीसी की देश में जिसको आरक्षण के सूर्य के दर्शन ही नहीं हुए। ठीक, ये विसंगति दूर करने के लिए कहा था मोदी सरकार ने कि रोहिणी कमीशन से कि आप इसका अध्ययन करिए, देश भर में आंकड़े जुटाइए, देखिए कैसे क्या हो सकता है। केंद्रीय सेवाओं में और पिछड़ों को जो आरक्षण अनुमन्य है उसका अधिकांश लाभ डेढ़ दो सौ जाति समूह हैं ओबीसी के, वही ले गए। बाकी के हाथ में कुछ भाग्यशाली थे वो चूरा पा गए, बाकी को चूरा भी नहीं मिला, बताशा भी नहीं मिला, लड्डू छोड़िए। ये सब बातें मैं वो बता रहा हूं जिनको आप जब आज कल परसों जब भी रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक होगी तो आप देखेंगे, ये जब सरकार उसको स्वीकार करेगी तो सरकार ये आंकड़े देश के सामने रखेगी कि क्यों रोहिणी कमीशन की सिफारिश माननी पड़, मानना जरूरी है देश को। और अगर ऐसा हो गया तो ये समझ लीजिए कि मंडल लागू होते समय जितना, जितनी धरती हिली थी उतनी ही धरती फिर हिल जाएगी इस बार। लेकिन इस बार पिछड़ी जातियों में भी जो अति पिछड़ी जातियां हैं, जो आरक्षण के लाभ से वंचित रहीं इतने समय 89 से आज तक, वो जातियां पहली बार अपने घर द्वार में आरक्षण का लाभ देखेंगी, उनका भाग्य बदल जाएगा। और वो ओबीसी की बहुसंख्यक आबादी है, सारा लाभ कुछ छोटे से ए, समूह तक सिमट गया, ओबीसी की कुछ छोटी से समूह की जातियों के पास। जो विशाल जनसमूह है भारत में अन्य पिछड़े वर्ग का, जिसके लिए ही आरक्षण ज्यादा जरूरी था, अनिवार्य था, वो तो वो दौड़ से बाहर कर दिया गया। अब मोदी के हाथ में अभी ये ब्रह्मास्त्र बाकी है और लोकसभा चुनाव, मेरी जानकारी है लोकसभा चुनाव से पहले वो चल इस ब्रह्मास्त्र को भी देंगे। तब बड़ी मुश्किल हो जाएगी। ओबीसी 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 का जो मंत्र जाप कांग्रेस या और उसके सहयोगी दल कर रहे हैं, आरजेडी, समाजवादी, उनके लिए मुश्किल हो जाएगा जब सवाल ये होगा कि सैंतीस फीसदी आबादी को ओबीसी की रिजर्वेशन का लाभ ही नहीं मिला, तो आप सब लोग जो ओबीसी के नाम पर ही राजनीति कर रहे थे, क्या कर रहे थे? समाजवादी पार्टी की चार बार सरकार रही उत्तर प्रदेश में, तीन बार, उन्होंने क्या किया? मुलायम सिंह, अरे लालू जी पंद्रह साल सपरिवार शासन में रहे, अब फिर बेटा शासन में है। पिछड़ों में केवल दो जातियों को छोड़कर बाकी जातियां कहाँ खड़ी हैं? ये सवाल फिर उठेंगे ना। और चुनाव तो संख्या बल का मामला है, तो पिछड़ों का बहुमत, पिछड़ों का बहुमत आरक्षण से वंचित है, बस ये जान लीजिए।
पिछड़े देश की आबादी का बहुमत है और पिछड़ों का बहुमत आरक्षण से वंचित है। इन दो चीजों को अगर हम समझ लेंगे, डिकोड कर लेंगे, तो समझ में आ जाएगा कि ये रॉकेट लॉन्चर मोदी क्यों तैयार करके रखे हुए हैं। ये ये भारत के केवल ऐसा नहीं कि काउबेल्ट, ये दक्षिण के भी, दक्षिण के भी राज्यों के राजनीतिक पटकथा ही बदल देगा ये फैसला। जो जातियां अभी हाशिए पर हैं वो मुख्य धारा में आ जाएंगी, पिछड़ों की लीडरशिप चेंज हो जाएगी। अभी उत्तर प्रदेश में और बिहार में पिछड़ों की लीडरशिप का मतलब यादव है ना, लालू जी, मुलायम सिंह जी, वो बदल जाएगा मामला। ये बहुत नीचे आओ तो मौर्य जी, ठीक। बाकी जो सत्ताईस सौ जातियां हैं वो क्या करेंगी? लीडरशिप दो ही जातियों की नहीं होनी चाहिए ना। बस यूं इसको सरल भाषा में अगर समझना चाहें तो यूं समझ लीजिए कि मर्तबान में अचार रखते हैं ना, धूप दिखाते हैं उसको, तो ऊपर वाले हिस्से में तो धूप लग जाती है, अचार के नीचे नहीं लगती। तो बड़े बूढ़े कहते हैं इसको ऐसे ऐसे हिलाओ ताकि नीचे वाला ऊपर आ जाए। मोदी जी पिछड़ों के आरक्षण के मर्तबान को ऐसे ऐसे हिला देंगे, क्या नीचे वाले ऊपर आ जाएंगे, ऊपर वाले सूर्य की आरक्षण के सूर्य की रोशनी पूरे मर्तबान में जाने लगेगी। बस इतना होना बाकी है। रिपोर्ट राष्ट्रपति के पास है, मतलब सरकार के पास है। राष्ट्रपति तो रिपोर्ट का कुछ करते नहीं, वो सरकार को भेज देते हैं कि भैया आइए इसको देखो, समझो क्या करना है आपको। अब मुहूर्त का इंतजार है। जिस दिन ग्रह नक्षत्र मुहूर्त अच्छा हुआ उसी दिन ये राजनीतिक परमाणु विस्फोट हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि देश की राजनीति में कैसे और किस किस्म का अनुलोम विलोम होता है। धन्यवाद।